सभी को नमस्कार। आज का जो अपना टॉपिक रहेगा वो है GM Loco में TE meter नहीं आने के क्या कारण है और उसका निवारण आपको किस तरह से करके और आगे सुरक्षित गाड़ी का संचालन आपको करना है। तो सबसे पहले जो कारण है रिवर्सल हैंडल का जाने वाली दिशा में नहीं होना। अब ये कारण है, देखो कभी-कभी हो जाता है कि नोच लगा रहे हैं और रिवर्सल हैंडल न्यूट्रल में पड़ा हुआ है, तो आपको क्या करना है, देखना है यदि न्यूट्रल पे है तो जाने वाली दिशा में आपको रख देना है। आइसोलेशन स्विच रन पर नहीं होना। भाई कभी आपने इंजन को स्टार्ट किया, इंजन स्टार्ट करते समय आइसोलेशन स्विच आइसोलेट पे रखते हैं, अब सिंगल दे दिए, इसको रन पे करना भूल गए, तो उस स्थिति में ये गलती हो जाती है। तो देखे कि मेरा जो इंजन कंट्रोल पैनल है उसमें जो आइसोलेशन स्विच है यदि आइसोलेट पे है तो उसको आपको रन पर रख देना है। कंट्रोल स्टैंड नंबर दो पे जो यार और एप के जो स्लाइड स्विच लगे हुए हैं, जब भी लोको स्टार्ट करते हैं तो इनको ऑफ रखते हैं, लेकिन जब गाड़ी चला रहे हैं सिंगल दे दिए, ऑन करना भूल गए। तो देखना है कि मेरे जो कंट्रोल स्टैंड नंबर दो है वहाँ पर यार जेब के स्विच यदि ऑफ है तो उनको ऑन कर देना है। सर्किट ब्रेकर पैनल पर जेब का जो सर्किट ब्रेकर है उसका ऑन नहीं होना, तो आपको सर्किट ब्रेकर पैनल पर देखना है यदि जेब का सर्किट ब्रेकर ऑफ है तो इसको ऑन करना है। पांचवा कारण है थ्रोटल नॉच पोजीशन वास्तविक थ्रोटल नॉच पोजीशन के अनुसार नहीं दर्शा रहा है। आपने नॉच लगाया, नॉच नहीं आ रही है, डिस्प्ले में जाके प्रोग्राम मीटर में देखना है, यदि थ्रोटल की वास्तविक पोजीशन नोच के अनुसार नहीं आ रही है तो आपको जो निवारण करना है वो है कंट्रोल स्टैंड बदली करके आपको चेक करना है, दूसरे कंट्रोल स्टैंड से नोच लगाना है, नोच जैसा आपने लगाया उसके अनुसार प्रोग्राम मीटर में दिखाना चाहिए। गवर्नर का एम्पोनल प्लग का टाइट नहीं होना, यानी कि गवर्नर का जो एम्पोनल प्लग है वो लूज हो गया है, तो ये जो गवर्नर का एम्पोनल प्लग है यदि ये लूज है तो इसको आपको टाइट कर देना है। एसेसरी रूम में जाना है, वहाँ जाके लोको लेफ्ट साइड से आपको इसको अच्छी तरह से टाइट कर देना है। पीसेस नॉकआउट का होना, तो जब भी पीसेस नॉकआउट होगा तो संबंधित कारण सहित आपको मैसेज डिस्प्ले पर मिल जाएगा। तो उस मैसेज के अनुसार आपको कार्रवाई करना है और पीसेस नॉकआउट होने से संबंधित जो भी कारण है उसका निवारण आपको करना है। अगला जो आठवां कारण है, एम दो हज़ार लोको में जो डी I O card है एक दो तीन में से किसी भी कार्ड पर फेलियर की जो एल ई डी है वो लाल कलर की जल रही है, तो उसमें डी I O card जो है निवारण में आपको क्या करना है, डी I O card को एक से तीन या फिर दो से तीन को आपस में बदली करें। अगर समस्या का निवारण हो जाता है तो आगे कार्य करें, अन्यथा शेड से बात करें और शेड के आदेशानुसार आपको आगे कार्रवाई करना है। जो नवा कारण है, किसी भी कारण से आपने देखा कि सब कुछ सामान्य है, टी मीटर नहीं आ रहा है, तो उसमें आपको देखना है जो कंट्रोल स्टैंड नंबर एक है उसमें कपलर है पाँच सौ तैंतालीस ए, पाँच सौ तैंतालीस बी, पाँच सौ तैंतालीस सी, कपलर का लूज होना, तो इन कपलर की जांच करना है। ये कंट्रोल स्टैंड है आपका, यहाँ पर ये जो है इसको आपको खोलना है। पैनल को खोलने के बाद यहाँ पर इस तरह से ये कार्ड नज़र आएंगे, तो यहाँ पर आपको मिलेगा पाँच सौ तैंतालीस ए, पाँच सौ तैंतालीस बी और पाँच सौ तैंतालीस सी। यदि कपलर लूज है तो इनको आपको टाइट कर देना है। दसवां कारण है ड्यूल कैब लोको यदि आपने स्टार्ट किया है या कैब चेंज किया है और जो working cab non working cab है उसमें बेल की का दोनों कैब में ऑन पोजीशन पर होना या फिर ऑफ पोजीशन पर होना। ड्यूल कैब लोको में यदि दोनों कैब में बेल की ऑफ है, लीडिंग में भी ट्रेलिंग में भी, तब भी एम्पेयर नहीं आएंगे। अगर दोनों कैब में बेल की ऑन है तब भी एम्पेयर नहीं आएंगे। तो वर्किंग कैब में बेल की ऑन होना चाहिए और जो नॉन वर्किंग कैब है उसमें बेल की का ऑफ होना आपको देखकर इंश्योर करना है। अगला जो ग्यारहवा कारण है, ड्यूल कैब लोको के वर्किंग और नॉन वर्किंग कैब में दोनों कैब में जो सर्किट ब्रेकर पैनल है उस पर जेब का सर्किट ब्रेकर ऑफ का होना।
तो ये देखना है कि जो मेरा पीछे वाला जो नॉन वर्किंग कैब है उसमें जेब का सर्किट ब्रेकर ऑन नहीं होना चाहिए। वहाँ पर नॉन वर्किंग कैब में क्या होना चाहिए, ऑफ, और जो वर्किंग कैब है उसमें ऑन होना चाहिए। यानी कि इस तरह से आपके पास ड्यूल कैब लोको है, तो ये जो पीछे वाली मान लीजिए दो नंबर कैब है, ये नॉन वर्किंग कैब है, तो इसमें तो जेब का सर्किट ब्रेकर ऑफ रहेगा ए सी सी फोर में, और ये मेरी कैब ऑन है, ये वर्किंग कैब है, तो इसमें जो जेब का सर्किट ब्रेकर है ए सी सी वन में वो ऑन होना चाहिए, तब जाके एम्पेयर आएंगे। अगर दोनों कैब में ऑफ है जेब का तब भी नहीं आएंगे, दोनों में ऑन है तब भी नहीं आएंगे। वर्किंग कैब में ऑन होना चाहिए और नॉन वर्किंग कैब में ऑफ होना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरह से आपको ये जेब का सर्किट ब्रेकर कैब के अनुसार जो वर्किंग है उसमें ऑन और नॉन वर्किंग कैब में ऑफ कर देना है। ड्यूल कैब लोको के वर्किंग और नॉन वर्किंग कैब दोनों में जो आइसोलेशन स्विच है उनका रन पर नहीं होना। यहाँ पर जो दोनों कैब है वर्किंग और नॉन वर्किंग कैब, दोनों कैब के अंदर जो आइसोलेशन स्विच है ये वर्किंग में भी रन पर रहेगा और जो नॉन वर्किंग कैब है वहाँ पर भी रन पर रहेगा, तब जाके एम्पेयर आपको मिलेंगे। यदि किसी भी कैब का आइसोलेशन स्विच यदि आइसोलेट पर है तो एम्पेयर नहीं मिलेंगे। गाड़ी संचालन के दौरान कंप्यूटर के डिस्प्ले पर पावर ग्राउंड का मैसेज मिल जाना। अगर एम दो हज़ार लोको है उसमें जी आर ऑपरेट हो रही है तो चलती गाड़ी में कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करेंगे, डिस्प्ले के ऊपर जो एफ थ्री फंक्शन की है उसके ऊपर रीसेट लिखा हुआ मिल जाएगा। एफ थ्री फंक्शन की दबाएंगे और ग्राउंड रीसेट हो जाएगी। मैदा के लोकों में चलती गाड़ी में कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करेंगे, पंद्रह सेकंड के बाद जी आर ऑटो रीसेट हो जाएगी, जी आर का मैसेज डिस्प्ले से चला जाएगा। एस थ्री वर्जन है सीमेंस का लोको, जी आर आ रही है, चलती गाड़ी में कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करेंगे, जी आर ऑटो रीसेट हो जाएगी, डिस्प्ले से मैसेज चला जाएगा। अगला जो कारण है, मैसेज मिल रहा है no load engine temperature feedback failure का।
इस परिस्थिति में आपको E T P one, E T P two जो कि वाटर पंप के इनलेट पाइप पर एक्सेसरी रूम में सेंसर लगे हुए हैं, दो E T P one, E T P two, यदि ये खुल जाते हैं या लूज हो जाते हैं तो डिस्प्ले पर no load engine temperature feedback failure का मैसेज मिल जाता है और आपका टी मीटर जीरो हो जाता है। तो इनकी टाइटनेस चेक आपको करना है, यदि लूज है तो टाइट कर देना है। अगला कारण है पंद्रहवा, व्हील लॉक्ड का या स्पीड सेंसर फॉल्टी का मैसेज आना। गाड़ी चला रहे थे, व्हील लॉक्ड का या स्पीड सेंसर का मैसेज मिल गया है तो उस परिस्थिति में आपको क्या करना है, देखो इसका वीडियो मैंने विस्तार पूर्वक बना रखा है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो उस वीडियो को देखकर इस व्हील लॉक्ड का मैसेज आने पर आपको क्या कार्रवाई करना है वो कार्रवाई वहाँ से आप देख सकते हैं। सोलहवां कारण है no load no companion alternator output का मैसेज डिस्प्ले पर मिलना। तो इसमें आपको चार चीज़ें चेक करना है। पहला है सर्किट ब्रेकर पैनल पर ऑक्सिलरी जनरेटर के फील्ड के सर्किट ब्रेकर की जांच करना है। यदि ट्रिप है तो ऑफ करके ऑन करना है, यदि ऑफ है तो ऑन कर देना है। दूसरा जो है वही सर्किट ब्रेकर पैनल पर ऑक्सिलरी जनरेटर का फीडबैक का जो कंट्रोल सर्किट ब्रेकर है, यदि ट्रिप है तो ऑन करे, ऑफ है तभी आपको ऑन कर देना है। तीसरा है जो ए सी सी टू है उसमें लगे ऑक्सिलरी जनरेटर का 250 एम्पेयर का ये सर्किट ब्रेकर है आउटपुट का, यदि ये ट्रिप है तो इसको पहले ट्रिप से ऑफ करें फिर ऑफ से ऑन करें। यदि गाड़ी संचालन के दौरान ये जो 250 एम्पेयर का जो सर्किट ब्रेकर है ए सी सी टू में, अगर ये बार बार ट्रिप होता है तो इसकी रिसाइकल करें। ऑक्सिलरी जनरेटर की ड्राइव शाफ्ट चेक करेंगे, यदि टूटी है तो लोको फेल करेंगे पीसीआर सेट को बताकर। तो इस तरह से ये जो ऑक्सिलरी जनरेटर की जो ड्राइव शाफ्ट है लोको लेफ्ट साइड में, इसकी जांच करें ये टूट तो नहीं गई है। तो ये चार चीज़ें चेक करना है ई सी सी वन के अंदर जो सर्किट ब्रेकर पैनल है ऑक्सिलरी जनरेटर का फील्ड का और फीडबैक का, और ए सी सी टू में 250 एम्पेयर का सर्किट ब्रेकर की और ऑक्सिलरी जनरेटर की ड्राइव शाफ्ट की, आपको चार चीज़ें चेक करना है जब ये मैसेज मिलता है।
डिस्प्ले पर क्रोबार फायर का मैसेज आ रहा है तो एम दो हज़ार लोको में मैसेज मिलेगा रजिस्टिव क्रोबार फायर का। एस थ्री वर्जन में मैसेज मिलेगा हार्ड क्रोबार इज एक्टिव का। मैदा में मैसेज मिलेगा हार्ड क्रोबार इज फायर का। इसके बारे में भी मैंने एक विस्तार से वीडियो बना रखा है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ जाके इसके बारे में आप विस्तार से वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको क्या-क्या कार्रवाई करना है। अठारहवां कारण, कंप्यूटर की डिस्प्ले पर no load simultaneous power dynamic brake request का मैसेज आ रहा है, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, जो थ्रोटल है थ्रोटल को आगे पीछे करना है, थ्रोटल को डायनामिक वो मोटरिंग जोन में चलाना है, थ्रोटल की पोजीशन डिस्प्ले में आइडल पर आना आपको चेक करना है। उन्नीसवां कारण है no load simultaneous forward reverse request का मैसेज आ रहा है। इस तरह से मैसेज आपको डिस्प्ले पर मिल रहा है, तो इसमें निवारण करना है, डिस्प्ले पर प्रोग्राम मीटर में आपको जाना है, वहाँ जाके रिवर्सल की स्थिति चेक करना है। रिवर्सल को न्यूट्रल में रखकर रिवर्सल का इनपुट आपको ऑफ प्रदर्शित होना आपको चेक करना है। यदि ऐसा नहीं होता है तो रिवर्सल को फॉरवर्ड में रखकर आर एच एस एफ का ऑन होना आपको देखना है। इस तरह से आपको फॉरवर्ड में रखना है, यहाँ पर ये ऑन होना चाहिए, तथा रिवर्स में रखकर आर एच एस आर का ऑन होना, यहाँ पर आपको रिवर्स में रखना है और इसका ऑन होना देखना है। अब रिवर्सल को न्यूट्रल में रखे और देखे कि ये ऑफ प्रदर्शित कर रहा है कि नहीं कर रहा। आपने इसको न्यूट्रल में रखा तो फॉरवर्ड वाला भी ऑफ करना चाहिए और साथ में रिवर्स वाला भी ऑफ करना चाहिए। इस तरह से ये आपको चेक करना है। अगला जो कारण है टीसीसी ब्लोअर के कॉन्ट्रैक्टरों का पिकअप नहीं होना। निवारण में आपको करना है संबंधित ट्रक को काट कर गाड़ी चलाए, पीसीआर को नोट करा है, सेड से बात करें, जिस भी ट्रक को एनेबल से डिसेबल करने के बाद सफलता मिल जाती है उस ट्रक को डिसेबल रखकर ही आपको आगे गाड़ी का संचालन पीसीआर के आदेशानुसार करना है। इक्कीसवां कारण है टीसीसी ब्लोअर का सर्किट ब्रेकर जो है इनका बार-बार ट्रिप होना। अगर ये सर्किट ब्रेकर बार-बार ट्रिप होते हैं तो सेड पीसीआर से बात करके सर्किट ब्रेकर पैनल खोलेंगे। यदि टी सी सी वन का सर्किट ब्रेकर बार बार ट्रिप हो रहा है तो M U L A X seven और M U L X जो है इनको आपको बाईपास करना है। यदि टी सी सी टू है तो इसके लिए M U L B seven और M U L B X को बाईपास करके और आगे सफलता मिल जाती है। तो पी सी आर और सेड के आदेशानुसार आपको आगे कार्रवाई करना है। तो इस तरह से जो GM Loco है, यदि उसमें ट्रैक्टिव एफर्ट मीटर आपको लोड मीटर में नहीं मिल रहा है तो ये कारण हो सकते हैं और इस तरह से आपको निवारण करना है। तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।